कर्मचारियों की हाजिरी हो या वेतन, हाफ डे हो या नाइट ड्यूटी, सबका रखो पूरा हिसाब। पूरे स्टाफ को मैनेज करो एक साथ एक ही ऐप पर। डाउनलोड पगार खाता।
इन तस्वीरों को देखकर कौन कहेगा कि देश में CORONA काल चल रहा है? कौन कहेगा कि अभी कुछ रोज पहले ही CORONA से हाहाकार था, लोग दम तोड़ रहे थे, शोक का समंदर था, सब ओर मायूसी थी। सैकड़ों की भीड़ है, ढोल मंजीरे के बीच जयकारे हो रहे हैं। ना मास्क है, ना CORONA का कोई खौफ, सब मस्त हैं, आस्था में व्यस्त हैं। कोई जमीन पर बैठा है तो कोई खाट पर। भीड़ के बीच कुछ लोग हवन कर रहे हैं, वहीं उपले जलाकर कड़ाहे में कुछ उबलता नजर आ रहा है। इन सब के बीच आकर्षण का केंद्र एक साधु बाबा, जमीन तक गिरती जटाएं और हाथ में लाठी। वो बार बार कड़ाहे में कुछ डालते नजर आते हैं। बीच बीच में भीड़ को वो संबोधित करते भी दिखाई देते हैं। लेकिन इस आवाज को सुनिए, बाकायदा माइक पर अनाउंसमेंट करके लोगों का उत्साह बढ़ाया जा रहा है। कोविड गाइडलाइंस की धज्जियां उड़ाकर पहुंची इस भीड़ का अभिवादन किया जा रहा है, साधुवाद दिया जा रहा है।
इस शांति के लिए मैं सबको साधुवाद देना चाहूंगा कि आप पूजा में समर्पित भाव से खड़े हैं, श्रद्धावान, श्रद्धा नवत हैं आप। आपकी श्रद्धा के लिए बहुत बहुत साधुवाद।
माहौल पूरी तरह धार्मिक है। दूर दूर तक CORONA नाम की उस महामारी का खौफ नहीं जिससे कुछ दिन पहले पूरा देश जूझ रहा था। अब जरा जान लीजिए कि आस्था की अंध भीड़ कहां जुटी, कहां CORONA प्रशासन सबको ललकारा गया। ये तस्वीर Varanasi से सटे सारनाथ के छाही गांव की है। बताया जाता है कि इलाके के ग्राम प्रधान ने पंचायत चुनाव जीतने के बाद मन्नत उतारने के लिए कड़ाही पूजन का आयोजन किया था।
कड़ा पूजन का आयोजन किया गया था और ये हमारे ग्राम प्रधान सर्वेश यादव जी को लोग माने हुए थे कि अगर प्रधान जी जीत जाएंगे तो हम अपना नाम पर कड़ा पूजन करवाएंगे। वो भी जो भी जहाँ हुआ था उस गांव जगह का नाम है डी बाबा का मंदिर है, उस जगह हुआ था, वो भी ग्राम छाई सभा में है।
कितनी भीड़ रही इस पूरे पूजा में?
भीड़ तो बहुत ज़्यादा थी संख्या में।
ग्राम प्रधान आयोजक थे, लिहाजा पंचायत में दूर दूर से भीड़ आई, बड़े बड़े लोग भी पहुंचे, जनप्रतिनिधियों के प्रति आभार भी व्यक्त किया गया।
तमाम जनप्रतिनिधि आए हैं, क्षेत्र पंचायत सदस्य आए हैं, हमारे जितने गणमान्य आए हैं, मैं सबका स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं।
आस्था के आगे CORONA प्रोटोकॉल की धज्जियों की तस्वीरें पहले भी यूपी के कई इलाकों से आ चुकी हैं। चाहे अयोध्या के हनुमानगढ़ी मंदिर में पूजा के लिए जुटी भीड़ हो या Varanasi संकटमोचन मंदिर की श्रद्धालुओं के जमावड़े की तस्वीरें हों, लगता है कि आस्था के आगे सब कुछ बेमानी हो जाता है। लेकिन सवाल प्रशासन के ऊपर भी है कि बार बार उसकी नाक के नीचे कैसे नियमों का मखौल उड़ा दिया जाता है। रोशन जायसवाल, Varanasi, UP Tak।